अमेरिकीर भारत्य सैनिक को सम्मिक्त युद्ध अभ्यास अमेरिका को अलास्का मा सुरू असोज 21 गते समा संचालन हुने सम्मिक्त युद्ध अभ्यास को अलास्का संस्करन मा भारत्य सेना का 350 जवान सहभागी अमेरिका को न्यूयोक मा सकती साली आधी पछी को बाड़ी का कारण आपतकाली नवस्ता घोसडा, सडक तथा विमानस्तल अस्तव यस्त केही छेत्र मा पांच इन्च समा बर्सा हुदा जन जीवन प्रभावीत, बाड़ी मा फोसे का छो जना को उद्धार, थप छेती को बर्न प्राप्त नव भाई को उद्धार मा समलगन अधिकारी को भनाई, चालू बर्समा करीब 2 लाख आप्रभासी भूमध्य सागर पार गरेरा यूरोप पुगन सफल भाई पनी 2,500 जनाले भने जयान गुमाए, वा उनीहरू हराय को हुनसकने सरणार्थी समंधी समितर इतली पुगे भने, ग्रीस, स्पेन, साइप्रोस, माल्टा लगायत देश मापनी आप्रभासी पुगे को उलेक। रा निवग्योक मा भायको समितर राष्टर संग को अठतरव महासवाब आरे छलफल, निजजर को हत्यालाई लिए रा भारतर कैनडा वीच को विवाद बारे दुवई नेताले कुनेश सब्द बोलेनन। अमेरिकी सहर निवग्योक लगातार डूवी रहयको नासा को भनाई, लगातार बर्दे गयको समुंदरी सतह का साथ ही सहर का 10 लाख बंदा बड़ी भवन को ताउल करिब सत्र ट्रिलियन पाउंड रहयको रा यो बर्दे जाने भायकाले प्रिथिविले सहर लाई बिस्तारे निलन थाले को नासा को चिनता अमेरिकी सौट डाउन ले बड़ाय संकट, संगिय सरकार का लागी एक महिना को खर्चा रकम स्टा पैक बोस जारी गरन लगाई एको विदेक अमेरिकी समसत को तल्लोसा दनबाटर सुक्रवार असुक्रेद भायवेर पछी अमेरिका मा थप संकट, खर्चा का लागी रकम भेटिये न भने 40 लाग संगिय कर्मचारी हर को तलब रोका हुना सकने, युरोपेली संग द्वारा मलेशिया वार्ट आया थोने गरेको पाम आयल मा कटवती, जवाफ मा मलेशिया द्वारा चीन मा हुदे आयको पाम आयल को निर्यात मा दोई गुडाले व्रिद्धी गरन नया दिल्ली मा रहाईको अफगान दुतावास आज़ा देखी बंद, भारत सरकार को असहयोक का कारन दुतावास बंद गरन परेको अफगानस्तान दुतावास का अधिकारी को भनाई अस्ट्रेलिया को सिर्डिमा वेल माचाले डुंगालाई ठकर दिदा एक जना को ब्रतिव और का एक जना गंबीर घायते अग्यान बस पीडी थरू धेरे वेल माचा भायका अस्तान मा डुंगाली एर पुगदा यो दुरगटना भायको हुन सकने सुरक्षय अधिकारी हुआं को लग्यान